जैसा कि आप देख रहे हैं पीछे one day women empowerment training workshop थी एक दिन की, और मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इस वर्कशॉप में हमारा जो Udhampur कैंपस है, जो कि गरनई लोटा जगह पर स्थित है, बहुत ही नेचर्स की यहाँ पर बाउंटीज हैं, प्रकृति की गोद में ये कैंपस है। और हम चाहते थे कि बिसाइड्स एकेडमिक जो हमारी दिनचर्या होती है, पढ़ाई की है, क्लासेस हैं, उसके अलावा किसी न किसी प्रकार से हम समाज के साथ जो हमारे आस पड़ोस में कुछ गांव हैं जहां पर सशक्त नारियां ऑलरेडी हैं और कुछ समाज के यहाँ के जो नागरिक हैं जो शाना बशाना इस कैंपस के साथ जुड़े हैं, कि उनकी इन्वॉल्वमेंट करके यहाँ पर कुछ ऐसा किया जाए कि जहाँ पर हम कुछ नई दिशा उसका निर्धारण करें। और आज उसी संदर्भ में हमारे साथ बिमला मैडम जो यहाँ की पंच भी हैं और काफ़ी सारे कार्यक्रमों में, कलाओं में ये हमेशा शमूलियत करती हैं, और इन्होंने जो अपने यहाँ पर गांव में जितनी भी यहाँ की नारियां हैं, बच्चियां हैं, चाहे वो हाउस वाइफ्स हैं, चाहे वो वर्किंग लेडीज हैं, उनको साथ मिला के इन्होंने काफ़ी सारे कला के क्षेत्र में एक नई जागरूकता पैदा की है। और आज उसी के अंतर्गत आप देख रहे हैं कि एक कलीरा मेकिंग जो आर्ट है यहाँ का, जिसमें आपने देखते हैं कि जब बच्चियों की शादियां होती हैं तो वहाँ एक बहुत अच्छी रिवायत है, एक बड़ी पवित्र रिवायत है, दिव्यता के साथ बच्ची को जो दुल्हन होती है उसको कलीरा पहनाया जाता है। एक यहाँ समाज का एक बहुत ही पवित्र बंधन उसको दिया जाता है। और इस कलीरा में सबसे पहले तो हमारे यहाँ के जो लोग थे, लोकल थे या हमारे डोगराज या पंजाबीज में ये बहुत प्रचलन था, लेकिन अब आप देखें कि हर धर्म, हर समुदाय के लोग कलीरा जो है वो अपने अपने जो विवाह कार्यक्रम है उनमें इसको शामिल कर रहे हैं। और साथ ही साथ में इसी वजह से इस कलीरे का जो प्राइस है, इसको अगर आप बाजार में खरीदने जाएं तो बहुत ज्यादा प्राइस के ऊपर मिलता है, बहुत रेट्स के ऊपर मिलता है, लेकिन आज इन्हीं लेडीज ने low cost best quality कलीरा जो है वो बनाए हैं। और हम चाहते हैं कि ऐसी कलाओं को समाज तक या देश तक पहुंचाया जाए। और इस विषय में मैं यकीन रखता हूं कि आने वाले समय में इन कलीराज को हम एक मार्केट प्रदान करेंगे, सो that ये लो कॉस्ट हाई क्वालिटी जो प्रोडक्ट है वो हमारी जनता के बीच में जाए और सारे लोग इसको अफोर्ड करें। इन्होंने, आपने देखा ही होगा, आज अलग अलग प्रकार के अलग अलग प्रोडक्ट्स के साथ कलीरे बनाए हैं। और मुझे अपना बचपन भी याद आया जब हम गांव में शादियां देखते तो किस प्रकार से हर घर में जो बेटी का विवाह होता था तो वहां अलग अलग प्रकार के कलीरे बनाए जाते थे। और इन्होंने अद्भुत कला का यहाँ प्रदर्शन किया है और एक ऐसी विधि और एक ऐसी कला जो कहीं ना कहीं केवल दुकानों तक रह गई थी कि उसको मशीनी तरीके से बनाया जाता था, उस कला को इन्होंने जो अपने हाथ में अपनी एक अद्भुत क्षमता के तहत बनाया है, उससे इसकी कॉस्ट भी नीचे गई है और क्वालिटी ऊपर गई है। और हम कोशिश करेंगे कि इनसे और भी, मुझे ये पता चला है कि इन्होंने बहुत सारी और भी यहाँ पर विधियां और कलाएं विकसित की हैं। आने वाले समय में उनको भी हम उजागर करेंगे। और आज मैं यकीन दिलाना चाहता हूं कि इस कला को हम मार्केट तक लेके जाएंगे। मैं धन्यवाद करना चाहूंगा हमारे honourable vice chancellor professor Umesh Rai ji का, जिनका हमेशा समर्थन हमारे साथ रहता है, सहयोग रहता है कि आप समाज हित में जितना भी कार्य कर सकते हैं बिसाइड्स your academics आप करिए, आपको पूरा योगदान यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलता है। और ये कैंपस, हरा भरा कैंपस, इसमें जब हम समाज के गांवों को साथ में जोड़ेंगे तो मुझे लगता है कि आज की जो एक रिक्वायरमेंट है कि that you do education for serving the society, तो उस संदर्भ में एक बहुत अच्छा प्रयास इन लेडीज ने किया। और खास करके हमारी डॉक्टर शिल्पा है, उनकी टीम है, उनके साथ हमारा स्टाफ मिला हुआ है, डॉक्टर ममता है, डॉक्टर रितिका है, निखिल है, ज्योत्सना मैडम है, करुणा है, तरुणा है, ये सारे लोग यहाँ पर मिलके इन्होंने आज की एक वर्कशॉप को बहुत अच्छा तरीके से कंडक्ट कराया। और जिस प्रकार से आप इन लेडीज का उत्साह देखा है, एंथुसियाज्म देखा है, और खास करके बिमला जी के सानिध्य में और रजनी मैडम के सानिध्य में इन्होंने कुछ और बीड़े उठाए हैं। और हम एज ए यूनिवर्सिटी जितना भी सहयोग इनको कर पाएंगे, मैंने ऑलरेडी कुछ कमिटमेंट्स इनसे की है कि जो हमारा Udhampur कैंपस का कम्युनिटी फैसिलिटेशन सेंटर है उसके तहत हम और भी एक्टिविटीज टाइम टू टाइम करते जाएंगे। पन कन्नै गै इक बड़ा परिवार च इक इ'यां जुड़े दा रौंह्दा। मेरे फादर साहब केह् होंदे हे, जिसलै कुतै ग्रां म्हल्ले जां रिश्तेदारें च कुतै ब्याह् होने ना, ते ओह् 3 दिन पैह्ले चली जंदे हे और उ'नें जेह्ड़ा ओह् जित्थां दा ओह् जिन्स पत्तर जंदा, जित्थां दा ओह् दिंदे न आटा चौल गिनियै दिंदे नी, ओह् उ'नें संभालना। ओह् इक पक्का उं'दा होंदा हा कि भाई जो मर्जी मिगी भाई छुट्टी लैना पवै, जो मर्जी करना पवै, पर मैं उत्थै जाना। तो एह् सारियां चीजां एह्दे कन्नै माह्नुएं दे सरबंध जुड़े दे। तुस दिक्खो एह् कम्म, अच्छा कल्ला बी कोई कम्म नहीं करदा ऐ। अस ग्रां च दिक्खने, तुस अजें बी दिक्खा दे होगे, साढ़े अजें कुछ ऐसे संस्कार न जां अजें बी ग्राएं च ऐसे रीति रवाज न जेह्ड़े असेंगी कि'यां बनदे। कुसै दे घर ब्याह् 3 दिन पैह्ले, अच्छा जी बब्बरियां बेलनियां, चलो जी अच्छा जी दाल छट्टनी ऐ, होंदा नी चौल छट्टने न, तो केह् इक ब्हाना होंदा कि चलो लेडीज सारियां आइयै मिली जान, जां बरनैलियां दोआनियां जी, बरनैलियां बनानियां जी, ओह् बी केह् ऐ साढ़े आस्तै इक फंक्शन ऐ। ब्याह् 6-6 7-7 दिन चलदे हे, तो ओह्दे कन्नै केह् होंदा, इक प्यार मुहब्बत ऐ, बच्चें च इक अलग गै इक फैस्टिवल होंदा। लेकिन आस्ता आस्ता केह् होया कि अस एह् चीजें गी देसी जेह्ड़े साढ़े रीति रिवाज हे, जेह्ड़े बड़े अच्छे हे, संस्कारें कन्नै भरोचे दे हे, उ'नेंगी असें आस्ता आस्ता डाइल्यूट करना शुरू करी ओड़ेआ। अस इं'दे कोला परे होना शुरू होई गे। अज्ज नमीं जनरेशन जेह्ड़ी ऐ, ओह् जेह्ड़े बेसिक साढ़े, चाहे ओह् खेल हे, चाहे ओह् त्यहार हे,
मेरा नाम रजनी है, श्रीमती रजनी।
रजनी जी, ये कलेरा मेकिंग से कब से आप जुड़े हुए हो और ये इसको किस तरीके से आपने जो है सीखा, और आज जो वर्कशॉप हुई है अभी यहाँ पे Udhampur कैंपस में, कैसा लगा आपको?
हाँ जी सर, ये तो बहुत हमारे लिए तो बहुत अच्छा है कि एक नारी को एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है। तो हम तो वेरी थैंकफुल है अपनी मैम का, बिमला मैम का, जिन्हें लेडीज को जागरण किया कि कुछ अपनी जो अंदर की है आपकी शक्ति वो लाओ बाहर, टैलेंट है उसको दिखाओ लोगों को, सबको बताओ कि हमारे अंदर भी कुछ है, हम कुछ करने की हिम्मत रखते हैं। तो so I am very thankful to sir and mostly Bimla ma'am. तो thankful to all of you.
तो बिमला जी, आप कब से जुड़े हैं इस कलेरा मेकिंग के साथ?
सर, 2-4 साल होई गे मिगी एह् कम्म करवांदे इं'दे कोला, लेकिन असेंगी कोई प्लेटफार्म नेहा मिले दा। ते में बड़ी बड़ी थैंकफुल आं रैक्टर सर दी कि इ'नें असेंगी एह् प्लेटफार्म दित्ता कि में पंच वार्ड नंबर 2 गरनेई दा आं ते एह् लेडीज मेरियां सारियां कम्म करदियां, लेकिन असेंगी कोई प्लेटफार्म नेहा थ्होंदा।
आज कैसा लगा आपको Udhampur कैंपस में आके?
अज्ज इन्ना अच्छा लग्गेआ कि इक फील, अच्छी फील आई कि अग्गे मेरियां लेडीज कुछ करी सकन। नारी सशक्तिकरण बारे च में सोचदी ही कि सशक्त होई जाने सारियां, अपने सैल्फ स्टैंड होई जान। ते इस वास्ते अज्ज भी इक बार मैं रैक्टर सर दा thank you करूं कि इ'नें असें अच्छा प्लेटफार्म दित्ता।
बच्चें गी किसी चीज दी जानकारी चाहिदी, उ'नेंगी कोई पढ़ाना, उ'नेंगी कोई सलाहियत देनी ऐ, तां एह् कैंपस, मैं अपने सारे स्टाफ गी रिक्वेस्ट करां कि जेल्लै बी कोई परिवार इत्थां दा गरनेई दा औंदा और बच्चे दी कोई छोटी मोटी समस्या ऐ, उसी हल करना थुआढ़ा। और अगर इंदे पासे च नेईं ऐ, ओह् नोट करी लैन, मेरा हफ्ते दा इक दिन ते ट्रिप लग्गना गै लग्गना अप्रैल दे बाद। ते जिस दिन में औना होऐ, जेह्ड़ा बी अगर कोई तुसेंगी लगदा कि अगर कोई छोटी मोटी तुसें गल्लबात करनी ऐ या कोई, की के काउंसलिंग भी असें फैसिलिटेशन सेंटर दे तैह्त काउंसलिंग, और खास करियै जेह्ड़े बच्चे 10वीं पढ़ा दे न, 10वीं क्लासें च न, उंदी काउंसलिंग इस बेल्लै बड़ी जरूरी ऐ।
सोनिया देवी।
सोनिया जी, आज क्या सीखा आपने?
आइए कलीरे बनाना सीखे।
तो कैसा लगा?
अच्छा लगा।
तो आगे आने वाले वक्त में क्या इसको एज ए जॉब लोगे आप?
हाँ जी।
तो और कितने लोगों को आगे सिखाओगे?
जितने आएंगे उनको सिखाएंगे।
सबको। और किसी को शुक्रिया करना चाहते हो?
हाँ जी, सभी का शुक्रिया करने का। डॉक्टर शिल्पा गुप्ता।
शिल्पा जी, आज के प्रोग्राम का आइडिया आपको कहाँ से आया और किस तरीके से आज आपने इस प्रोग्राम को जो है संपन्न किया?
सर, मैं यहाँ Udhampur campus University of Jammu में पिछले 6.5 साल से हूँ और मेरा यहाँ लगता नहीं है कि मैं जम्मू से हूँ। अप डाउन करती हूँ, लेकिन यहाँ के गांव के लोगों से इतना प्यार हो गया है, ये लगता है कि मैं यहीं गांव में ही रहती हूँ और गांव के लोग मुझे बिल्कुल अपने लगते हैं। पर मैंने कुछ एनएसएस के अंडर कुछ एक्टिविटीज की, डोर टू डोर जाके विजिट किए हैं, तो मुझे लगा कि इन औरतों के अंदर बहुत सारी कला है।
कितनी औरतों को आपने जो है आज कला सिखाई, ये वाली कला सिखाई, खासतौर पे ये आर्ट ऑफ कलीरा मेकिंग जो है, कितनी औरतों ने सीखा?
हाँ सर, आज यहाँ पर हमारी 20 लेडीज आनी थी, लेकिन आज नवरात्रों में कुछ लेडीज हमारी महामाया मंदिर चली गई, तो आज 15 लेडीज ने यहाँ पे लाइव सीखा है। यहाँ पे कला, यहाँ पे सारा बना है, जो मटेरियल यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है।
वो तो फ्यूचर आप सबसे छोटे यहाँ पे कलाकार हैं जो यहाँ पे इस प्रोग्राम में आज Udhampur कैंपस में आपने पार्टिसिपेट किया, कैसा लग रहा है और आने वाले वक्त में किस तरीके से आप इस कलीरा मेकिंग को देख रहे हैं?
सर, मेरे को तो बहुत खुशी होती है कि हमारी पैंच बिमला आंटी, तो इन्होंने पहले भी हमें मतलब कि हमें बोला था कि कलीरे बनाना है, तो मम्मा ने, मैं एक ही बारी गई थी तो मम्मा ने बोला कि ऐसे बनाना है। तो सर मेरे को मतलब कि मेरे को तब इतनी खुशी हुई थी ना कि मेरे को मतलब मम्मा बोलते हैं कि तू जो भी करना तू कर।
Udhampur कैंपस हम रेक्टर सर की गाइडेंस में हमने आज एक वर्कशॉप करवाई है यहाँ पे लोकल कम्युनिटी की, जिसमें यहाँ की लेडीज ने अपने जो इनर टैलेंट था सर, हमारी ट्रेडिशनल चीजें हैं सर, हम लोग ये सब चीजें भूलते जा रहे हैं डे बाय डे, और उस वजह से एक तो ट्रेडिशनल चीजें हैं, दूसरा सर लेडीज जो है वो इंडिपेंडेंट हो रही है इन चीजों से। उनके पास ये एज अ हॉबी वो लोग ये यूज कर रहे थे, but now they are using it as their profession. So वो इन सब चीजों से अपना एक अर्निंग वो करेंगी, उससे they make their family grow. और बेसिकली सबसे बड़ी चीज ये है कि सर वो खुद पर्सनली अपनी पर्सनालिटी ग्रो कर रही है, अपनी फैमिली को इन सब चीजों से हेल्प करेगी। तो सर एक वंडरफुल वर्कशॉप थी हमारे यहाँ कम्युनिटी की तरफ से, और हम चाहते हैं सर के गाइडेंस में हम और ज्यादा ये चीजें करें ताकि हमारे।